नमस्कार दोस्तों, Tufani Pahadi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Himachal Pradesh के अंदर अब चुनाव का जो सिलसिला है वो समाप्त हो चुका है। अब शुरू होने जा रहा है जो एग्जाम का सिलसिला है। तो एग्जाम के सिलसिले के चलते हुए अब Himachal Pradesh के अंदर बहुत सारी वैकेंसीज को लेकर जो नोटिफिकेशन है वो निकलने वाले हैं। और काफी टाइम से अनाउंस्ड है कि Himachal Pradesh के अंदर टीजीटी कमीशन की जो वैकेंसीज हैं वो यहाँ पर निकलने वाली है। और Himachal Pradesh गवर्नमेंट के द्वारा लगभग 1600 वैकेंसीज को लेकर जो प्रस्ताव है वो पास किया जाने जा रहा है और बहुत ही जल्द आपको जो नोटिफिकेशन है वो टीजीटी का देखने को मिलेगा। अब टीजीटी के नोटिफिकेशन की जब हम बात करते हैं तो नोटिफिकेशन जो है वो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जनवरी या फरवरी महीने में जो नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा और उसके बाद 3-4 महीने बाद जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो अगर हम अभी की बात करें तो लगभग 6 महीने के अंदर अंदर जो प्रोसेस है वो सारा कंप्लीट हो जाएगा। तो क्या हम तैयारी जो है तब तक अच्छे लेवल पे कर पाएंगे? जी नहीं, हमारे हमारी जो तैयारी है वो अभी से शुरू करनी पड़ेगी और अभी से तैयारी शुरू करते हुए हमें 3-4 महीने में अपनी तैयारी को कंप्लीट करते हुए उसके बाद प्रैक्टिस रिवीजन का जो सिलसिला है उसको भी कंटिन्यू करना होगा। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए CivilstAP Himachal Tufani Pahadi अपना जो बैच 4 है TGT commission arts and commerce के लिए वो लेके आ रहा है। ये बैच जो है वो 26 दिसंबर 2022 से शुरू होने जा रहा है। इस वीडियो के अंदर हम इस बैच के बारे में कंप्लीट डिटेल्स आपको बताई जाएंगी, क्या-क्या आपको इसमें मिलने वाला है, कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको इसमें पढ़ाए जाएंगे और क्या-क्या फीचर्स रहने वाले हैं, क्या टाइम टेबल रहने वाला है, क्या शेड्यूल रहने वाला है और आपके पेपर के अंदर क्या-क्या पूछा जाएगा, ये सब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। तो चलिए बात करेंगे इस वीडियो की और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं information regarding the TGT commission. तो सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको बताया एक्सपेक्टेड वैकेंसीज, तो कितनी वैकेंसीज यहाँ पे आने वाली है, लगभग 1587 वैकेंसीज जो है वो टीजीटी के अंदर अनाउंस की गई है, क्योंकि 31 दिसंबर 2022 तक का जो वेकेंट डाटा कहता है कि कितनी सीटें खाली पड़ी हैं और कितनी सीटों को अप्रूवल मिलने वाला है, वो है 1587 सीटें। यानी कि अपने आप में कहने की बात है कि Himachal Pradesh के अंदर अभी जो कैंडिडेट्स तैयारी करना शुरू कर रहे हैं उनमें से 1587 जो लोग हैं वो सेलेक्ट किए जाएंगे जिनको Himachal Pradesh के अंदर सरकारी अध्यापक बनने का जो मौका है, अवसर जो है वो उनको मिलने वाला है। और ये जो 1587 है इसमें से आर्ट्स एंड कॉमर्स वाले कितने होने वाले हैं, तो आर्ट्स एंड कॉमर्स वाले होने वाले हैं 744, लगभग 750 वैकेंसीज जो है वो आर्ट्स एंड कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए ही बनी है। तो देखिए आर्ट्स एंड कॉमर्स यहां पर मैं एक साथ इसलिए बोल रहा हूं कि Himachal Pradesh के अंदर जब टीजीटी की वैकेंसीज के लिए यहां पर रिक्रूटमेंट होता है तो आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए एक ही पेपर जो है वो कंडक्ट किया जाता है। तो आर्ट्स एंड कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स को अपने लेवल पे उसी अकॉर्डिंगली तैयारी करनी है। और यहां पर अगर मैं बात करूं योग्यता की, यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, विद्युत योग्यता क्या होनी चाहिए, अगर हम उसकी बात करते हैं तो जो भी आर्ट्स या कॉमर्स वाले स्टूडेंट है, यहां पर उसकी बात हो रही है, सिर्फ मेडिकल और नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट्स के लिए मेरी वीडियो अलग से आएगी, ये सिर्फ मैं आर्ट्स एंड कॉमर्स वालों के लिए बात कर रहा हूं।
तो आर्ट्स वाले या फिर कॉमर्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं, आपने बीए या बीकॉम किया हुआ है जिसमें आपके कम से कम 50% नंबर आए थे और इसके साथ साथ आपने कम से कम एक साल का बीएड किया हुआ है, कम से कम एक साल का जो बीएड है आपने किया हुआ है। अगर आपने ऐसा नहीं किया हुआ, इसके अलावा बीए या बीकॉम में आपके 50% नहीं थे, 45% थे, बट उसके साथ साथ आपने एक साल का बीएड जो है वो किया हुआ है, बट वो बीएड जो है वो एनसीटीई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली किया हुआ है आपने। थर्ड, यानी कि इन दोनों में से भी अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं है तो थर्ड यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो है, क्योंकि और लिखा गया है, और का मतलब होता है या, ठीक है। सीनियर सेकेंडरी यानी कि 12वीं कक्षा तक आपने पढ़ाई की हो 50% नंबर के साथ, और इसके साथ साथ आपने 4 साल का बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन का डिग्री किया हो। अगर नहीं, अगर ये भी नहीं है तो सीनियर सेकेंडरी यानी कि प्लस टू आपने किया हो 50% नंबर के साथ, और इसके साथ साथ आपने 4 साल का बीए एड किया हो, ठीक है, बीए एड किया हो। अगर ये भी नहीं है, आपने बीए या बीकॉम किया हो 50% नंबर के साथ, 50% नंबर के साथ, और उसके साथ साथ एक साल का बीएड आपने स्पेशल एजुकेशन में किया हो, स्पेशल एजुकेशन में बैचलर ऑफ एजुकेशन आपने किया हो। अदरवाइज इसके साथ साथ और क्या रिक्वायरमेंट है, ये कुछ और ऑप्शंस में हमारे पास रिक्वायरमेंट थी, इनमें से अगर आप किसी एक भी क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करते हो तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। बट इसके साथ साथ आपका जो एचपी टेट है, हिमाचल प्रदेश टेट का जो एग्जाम है, जैसे अभी दिसंबर में भी टेट के एग्जाम कंडक्ट किए गए, तो आपका जो टेट का एग्जाम है वो आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। टेट का जो आपका एग्जाम है ये क्वालिफाई किया जाना चाहिए। ये इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। क्लियर जी? तो टेट का जो एग्जाम जो कि हमीरपुर बोर्ड या फिर एचपी बोस के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, जैसे कि इस बार जो एचपी बोस के द्वारा टेट का एग्जाम कंडक्ट किया गया तो वो आपने क्वालिफाई किया होना चाहिए, या फिर प्रीवियस में भी अगर आपने टेट क्वालिफाई किया हुआ है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं टीजीटी कमीशन में निकलने वाली इन वैकेंसीज को लेकर। अब एज की बात करें तो कम से कम आपकी आयु 18 वर्ष की होनी चाहिए और अधिकतम आपकी आयु 45 वर्ष की हो सकती है, यानी कि 18 वर्ष से लेकर 45 वर्ष की जो, जो हमारे कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर एलिजिबल है। इसके बाद अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब्स है, बैकवर्ड क्लासेस है, आप फ्रीडम फाइटर हो, या कोई भी अगर आपका बेसिकली एक्स सर्विसमैन है, तो आपको यहाँ पर एज में कुछ रिलैक्सेशन जो है वो मिल जाता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एग्जाम देने वाले कैंडिडेट्स की, तो देखिए हमारे हिमाचल प्रदेश के अंदर जो मेल तो है ये जॉब कर रहे हैं, बट जो वुमेन्स है, महिलाएँ हैं जो घर पर बैठती हैं, ठीक है, तो महिलाओं के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है कि वो सरकारी अध्यापक के इस बेनिफिट का जो लुत्फ है उठा सकती है, इसको अवेल कर सकती है, ठीक है, वो सरकारी अध्यापक बन सकती है, अपने बच्चों को भी पढ़ने के लिए सहायता कर सकती है और दूसरे बच्चों को पढ़ा सकती है और इसको अपना एक इनकम सोर्स भी बना सकते हैं, ठीक है। और दूसरे के साथ साथ आपको बच्चों को पढ़ाने का मौका मिल रहा है और ये एक सेवा का सबसे बड़ा काम होता है, ठीक है। तो एज लिमिट की बात हमने करी, अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की कि किस तरह से आप सिलेक्शन प्रोसेस में किस तरह से आप हिमाचल प्रदेश के अंदर जो सरकारी अध्यापक है वो बन सकते हैं टीजीटी कमीशन के इस एग्जाम के द्वारा। तो टीजीटी कमीशन का एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाता है, अभी नोटिफिकेशन आएगा, उसके बाद एग्जाम डेट आएगा और एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। एग्जाम में बात करें तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस दो फेज में होता है। पहला फेज जिसके अंदर एक रिटन एग्जाम होता है 100 मार्क्स का, जिसके अंदर आपको 200 क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे, 200 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन जो आपका होता है वो 0.5 मार्क्स का, यानी कि आधे नंबर का रहने वाला है। और फेज टू में क्या होने वाली है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इस बार पैटर्न में बदलाव किया गया है हमीरपुर बोर्ड के द्वारा। अदरवाइज पहले जो पैटर्न था वो थोड़ा सा अलग होता था। पहले 85 क्वेश्चन, 85 मार्क्स का पेपर होता था, 170 प्रश्न पूछे जाते थे, ठीक है। अब 15 नंबर इवैल्यूएशन के मिलते थे, अब इवैल्यूएशन के नंबर को काटकर यहाँ पर एग्जाम के अंदर जोड़ दिया गया है। तो 200 मार्क्स का एक प्रश्न पत्र आपको दिया जाएगा, और सॉरी 200 क्वेश्चन का एक प्रश्न पत्र आपको दिया जाएगा, जिसके अंदर आपको 100 प्रश्न, 100 मार्क्स जो है इसमें मिलने वाले हैं। क्लियर। अब बात करेंगे कौन कौन से सब्जेक्ट को लेकर यहां पर सवाल आते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट को लेकर। तो देखिए आर्ट्स एंड कॉमर्स की बात हो रही है, तो आर्ट्स एंड कॉमर्स वाले जो हमारे जो टीचर बनने वाले हैं, तो आर्ट्स एंड कॉमर्स में अगर आप पढ़ाओगे तो आर्ट्स एंड कॉमर्स के आपके जो सब्जेक्ट रहेंगे, जैसे कि जनरल स्टडीज या सोशल स्टडीज के जो आपके सब्जेक्ट होते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, ठीक है, इकोनॉमी, ये सारे सब्जेक्ट आपको यहाँ पर पढ़ने होते हैं। इन सभी को लेकर प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जनरल स्टडीज में सारे सब्जेक्ट आपके कवर हो जाएंगे, जनरल स्टडीज के भी और सोशल स्टडीज के भी। उसके बाद HP जीके को लेकर सवाल पूछे जाते हैं, उसके बाद रीजनिंग को लेकर भी एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं, उसके बाद इंग्लिश के सवाल पूछे जाते हैं, हिंदी के सवाल पूछे जाते हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी के सवाल जो पूछे जाते हैं, यानी कि साइकोलॉजी के सवाल पूछे जाते हैं, टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस पूछे सवाल पूछे जाते हैं, और उसके बाद कॉमर्स के सवाल भी पूछे जाते हैं। अब आर्ट्स वाले स्टूडेंट कहेंगे कि हमें कॉमर्स के सवाल क्यों पूछे जाते हैं, तो मैंने पहले भी बताया कि Himachal Pradesh के अंदर टीजी टीजीटी के द्वारा आर्ट्स एंड कॉमर्स का पेपर जो होता है वो एक साथ कंडक्ट किया जाता है, और आपके आर्ट्स वाले पेपर के अंदर ही यहाँ पर कॉमर्स के जो है 15 से 20 सवाल जो है वो पूछे जाते हैं। अब कॉमर्स वाले जो स्टूडेंट्स हो गए उनके लिए तो ये बहुत आसान होता है इसको पढ़ना, बट आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स यहाँ पर इसकी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। तो मैं उनको कहूंगा कि आप स्किप कर सकते हो इस पार्ट को, क्योंकि 15 से 20 क्वेश्चन ही आते हैं, ठीक है। आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स जो रहेंगे वो कॉमर्स वाले पार्ट को स्किप भी कर सकते हैं अगर वो नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो क्योंकि 15 से 20 क्वेश्चन ही आते हैं, ठीक है। इनके बिना भी अगर आप 180 प्रश्न भी अच्छे ढंग से अटेम्प्ट करते हो तब भी आप एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको 200 के 200 ही अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स इसको कॉमर्स वाले करेंगे, बट कॉमर्स वालों को जनरल स्टडीज वाला पार्ट भी पढ़ना जरूरी रहने वाला है, क्योंकि पेपर जो है वो एक साथ होता है। आर्ट्स वाले बच्चे कॉमर्स वाला स्किप कर सकते हैं, बट कॉमर्स वाला बच्चा ये जनरल स्टडीज को स्किप नहीं कर सकता, यानी कि उसे तो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी सब पढ़ना ही पड़ेगा। अब बात करेंगे कोर्स डिटेल की, यानी कि क्या क्या कोर्स के अंदर आपको मिलने वाला है। तो कोर्स के अंदर, इस कोर्स के अंदर आपको ऑनलाइन कोर्स रहने वाला है और इसके अंदर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर जो है वो मिलने वाले हैं। डेली की दो लेक्चर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, डेली टू लेक्चर्स आपको मिलने वाले हैं, एक सुबह में मिलेगा, एक शाम में मिलेगा। ये दो लेक्चर जो होंगे अप्रॉक्स ड्यूरेशन एक घंटे की रहने वाली है, हर लेक्चर की एक एक घंटे की ड्यूरेशन रहने वाली है। टीचर जो होंगे अलग अलग आपके सब्जेक्ट एक्सपर्ट जो होने वाले हैं वो आपको अलग अलग सब्जेक्ट जो है पढ़ाएंगे, ठीक है।
बाइलिंगुअल कोर्स रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको जो लेक्चर है वो पढ़ाया जाएगा। टीचर आपको हिंदी में भी पढ़ाएगा, इंग्लिश में भी पढ़ाएगा, दोनों भाषाओं में पढ़ाएगा। और आपके जो नोट्स रहने वाले, जो आपको नोट्स दिए जाएंगे यहाँ पर साथ में, वो भी आपको दोनों भाषाओं में दिए जाएंगे, दोनों भाषाओं के दिए जाएंगे, ठीक है। जितने भी सब्जेक्ट मैंने आपको बताए हैं, जिन जिन को लेकर एग्जाम में सवाल आएगा, यानी कि 200 क्वेश्चन जो आपको पूछे जाएंगे, 200 क्वेश्चन जिन जिन चीजों से पूछे जाएंगे वो सब आपको पढ़ाया जाएगा, कुछ भी छोड़ा नहीं जाएगा, कुछ भी नहीं छूटेगा, सबका सब पढ़ाया जाएगा। कंप्लीट कवरेज होने वाली है, ठीक है, कंप्लीट कवरेज जो है आपकी रहने वाली है। और इसके अलावा यहां पर हर सैटरडे या संडे को आपका एक लाइव डाउट सेशन कंडक्ट किया जाएगा। हालांकि डाउट पूछने के और भी माध्यम है, मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, बट अगर आप टीचर से बात करना चाहते हैं, ठीक है, टीचर से आप कुछ पूछना चाहते हैं, पर्सनली पूछना चाहते हैं, तो एक लाइव डाउट सेशन जिसमें टीचर आपके सामने खड़ा होकर आपसे वार्तालाप करेगा जूम मीटिंग के द्वारा, वो यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाता है हर शनिवार या इतवार को। उसके बाद आपको मिलेगी, आपके जब लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे, सबका सब आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो आपको मिलेगी एक टेस्ट सीरीज आपके कोर्स के साथ, जिसके चलते हुए आप काफी सारे प्रश्नों की जो प्रैक्टिस है वो कर पाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तो आपके साथ डिस्कस किया ही जाएगा, इसके साथ साथ आने वाले एग्जाम के अंदर किस तरह के प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, सिलेबस पढ़ने के बाद आपको वो भी दिया जाएगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, बिल्कुल free of cost. Previous year question discussion session जैसे कि मैंने आपको बताया आपको मिलने वाले हैं। तो इसके अंदर बाइलिंगुअल रहने वाला है ये कोर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर रहेंगे, आप कभी भी लेक्चर को दोबारा देखना चाहो देख सकते हो, जितनी बार मर्जी देखना चाहो देख सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है कि एक ही बार देखनी है क्लास, दो ही बार देखनी है, ऐसा कुछ नहीं है, जितनी बार मर्जी देखो, जितनी बार मर्जी इस क्लास को आप देख सकते हो। अब टाइम टेबल क्या रहने वाला है, टाइम टेबल की अगर हम बात करते हैं तो टाइम टेबल क्या रहेगा, तो ये एक शेड्यूल आपके सामने रखा गया है, ये आपके लिए बनाया गया है। इसमें टोटल 11 जो सब्जेक्ट है आपके सामने रखे गए हैं। सबसे पहले चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी से शुरुआत होगी, 26 दिसंबर से ये कोर्स जो है शुरू होने जा रहा है। 26 दिसंबर को आपका पहला लेक्चर जो है सुबह 10 बजे आपको मिलेगा, ठीक है, 26 सुबह 10 बजे आपका पहला लेक्चर दिया जाएगा और दूसरा लेक्चर आपको शाम को 5 बजे मिलेगा और दूसरा सब्जेक्ट आपका रहेगा हिंदी, ठीक है। तो 26 दिसंबर से लेकर 23 जनवरी 2023 तक आपको 25 लेक्चर सीडीपी के दिए जाएंगे, जो कि हमने बहुत ही सब्जेक्ट एक्सपर्ट के द्वारा प्रिपेयर करवाए हैं आपके लिए। सब्जेक्ट एक्सपर्ट आपको ये लेक्चर पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और उसके बाद हिंदी के आपके जो लेक्चर है 26 दिसंबर से लेकर 19 जनवरी तक चलेंगे। उसके बाद 23 जनवरी के बाद 24 जनवरी से आपका ज्योग्राफी शुरू हो जाएगा, 8 फरवरी तक वो चलेगा सुबह 10 बजे ही। उसके बाद पॉलिटी शुरू हो जाएगी हिंदी के बाद 5 बजे वाले स्लॉट में, सुबह 10 बजे वाले स्लॉट में उसके बाद रीजनिंग चलेगी, उसके बाद हिस्ट्री चलेगी, इकोनॉमी और कॉमर्स। और 5 बजे वाले स्लॉट में पॉलिटी के बाद HP GK, general science, English. और ऐसा करते करते 18 अप्रैल 2023 तक आपका जो सारा सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपकी टेस्ट सीरीज और रिवीजन आपको करवाया जाएगा।
तो लगभग साढ़े तीन महीने के अंदर अंदर आप पूरे के पूरे कोर्स को अच्छे लेवल पे कवर कर पाएंगे। सोमवार से लेकर शनिवार तक रोजाना आपको जो क्लासेस जो है मिलने वाली है, रोजाना की दो क्लासेस आपको मिलने वाली है। तो ये कोर्स जो है वो 26 दिसंबर 2022 से शुरू हो रहा है और कब खत्म होगा? 18 अप्रैल 2023 को खत्म हो रहा है। लगभग साढ़े तीन महीने के अंदर अंदर आपको सारा सिलेबस जो है वो कंप्लीट करवा दिया जाएगा और इसके बाद आपकी टेस्ट सीरीज जो है वो चलने वाली है। टेस्ट सीरीज जो है वो चलेगी, टेस्ट सीरीज, ठीक है जी। अब इस कोर्स की आपको वैलिडिटी कब तक मिलने वाली है, कब तक यानी कि आप ये लेक्चर देख सकते हैं, अगर आपको दोबारा देखने हैं, ठीक है, दूसरी बार देखना है, तीसरी बार देखना है, चौथी बार देखना है, ऐसा तो नहीं है कि साढ़े तीन महीने के बाद आपके ये लेक्चर खत्म हो जाएंगे, आपको उसके बाद नहीं देख पाओगे, आपका एक्सेस खत्म हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। जब तक आप परीक्षा में नहीं बैठोगे, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता, तब तक ये एक्सेस आपके पास रहने वाला है। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक ये एक्सेस जो है आपके पास रहेगा। तो वैलिडिटी जो रहेगी वो टिल एग्जाम रहने वाली है। और अब इस कोर्स की क्लासेस को देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इस कोर्स को ज्वाइन करना पड़ेगा। ज्वाइन करने के लिए आपको एक फी पे करनी पड़ेगी और वो फी कितनी रहने वाली है, वो फी रहने वाली है फाइव ट्रिपल नाइन, यानी कि पांच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। यानी कि मैं बात करूं तो छह हजार रुपए आपको पे करने पड़ेंगे। ऑनलाइन माध्यम से आप इसको परचेज कर सकते हो, पे कर सकते हो। किसी भी तरह का डाउट जो आएगा वो आप इस नंबर पे दिए पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो, seven eight one four six double two six zero nine, अठहत्तर एक सौ छियालीस बाईस छह सौ नौ, ठीक है। लिंक जो है, लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया इसको परचेज करने के लिए। और जो छात्र जो है वो डेमो लेक्चर देखना चाहते हैं, जो छात्र डेमो लेक्चर देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से टीचर हमें पढ़ाने वाले हैं और किस तरह से पढ़ाने वाले हैं, तो डेमो लेक्चर के लिए जो लिंक है वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। डेमो लेक्चर के लिए जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके आप कोर्स भी परचेज कर सकते हैं और डेमो लेक्चर को भी देख सकते हैं। और किसी भी तरह के डाउट के लिए आप यहां दिए गए नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। ये आपके लिए रहने वाला है यहां पर टीजीटी का कोर्स। अब जो कैंडिडेट यहां पर ऑनलाइन कोर्स को परचेज करना चाह रहे हैं उनको क्या करना है, उनको अपने फोन में CivilStap Himachal की जो ऐप है वो डाउनलोड कर लेनी है। CivilStap Himachal की जो ऐप है वो आप डाउनलोड कर लोगे, या फिर आपको हमारी वेबसाइट पे चले जाना है जिसका लिंक नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली देख लोगे कोर्स पेज का। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको ऊपर कोर्सेज में जाना है या स्टोर में जाना है, वहां पर जाकर आपको टीजीटी बैच फोर जो है आर्ट्स एंड कॉमर्स का सर्च कर लेना है। वहां पे जाकर आपको बेसिकली लॉगिन करना पड़ेगा। अगर आपने, आप नए आए हैं, पहले CivilStap Himachal की ऐप को नहीं चलाया है, तो आपको साइन अप कर लेना है। साइन अप करने के बाद आपको एक ईमेल आईडी पासवर्ड भरकर आगे पहुंचना है, ठीक है। लॉगिन का बटन है, स्टोर में जाकर आप कोर्सेज को है ज्वाइन करोगे और उसके बाद आपका कोर्स जो है वो माई कोर्सेज में दिखने लगेगा, वो यहां पर दिखने लगेगा जब आप पेमेंट कर दोगे। हर एक लेक्चर के नीचे उसके बाद आपको साइड में माई कोर्सेज के अंदर आपके सारे सब्जेक्ट के लेक्चर दिखने लगेंगे और हर एक लेक्चर के नीचे हर एक लेक्चर के नीचे एक बॉक्स इस तरह से दिया रहेगा जहां पर जाके आप अपना कोई भी जो डाउट है वो टाइप करके यहाँ पर पोस्ट कर दोगे, पोस्ट कर दोगे और उसके बाद इसी के नीचे आपको जो रिप्लाई है वो कर दिया जाएगा कंसर्न टीचर के द्वारा, कंसर्न टीचर के द्वारा। तो ये हमारा बैच जो है वो रहने वाला है 26 दिसंबर से शुरू हो रहा है, 26 दिसंबर 2022 से शुरू हो रहा है। बैच 4 है, ये बैच 4 है TGT and TGT commission arts and commerce के लिए। मेडिकल और नॉन मेडिकल के लिए बैच अलग से आएगा, उसके लिए मैं अलग से वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा। और कैंडिडेट से यही विनती है कि जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो, क्योंकि सीट्स फुल होने के बाद एडमिशंस जो होती हैं वो क्लोज कर दी जाती है, ठीक है, क्योंकि एक लिमिटेड स्टूडेंट्स को ही यहाँ पर जो एडमिशंस है वो मिल पाती है। तो जल्दी से जल्दी जो बैच है आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दिया गया है, टेलीग्राम का लिंक भी दिया गया है, कोर्स का लिंक भी दिया गया है, डेमो लेक्चर का लिंक भी दिया गया है, हर तरह का लिंक नीचे मौजूद है। फिर भी किसी तरह की डाउट आती है, कोई सवाल आपके मन में आता है तो आप यहां दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। डेमो लेक्चर को जरूर देखें, ठीक है, डेमो लेक्चर को जरूर देखें। और कोई भी कॉल, कोई भी डाउट हो तो यहां दिए गए नंबर पे कॉल करें, 7814622609। चलिए, तो ये था बैच 4 का इंफॉर्मेशन। कोई भी डाउट हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में भी अपना डाउट पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।